सब्सक्राइब करें rkdrawing classes को और ये बेल आइकन भी दबा दें।
प्यारे विद्यार्थियों, आज आपको इस वीडियो में कक्षा 8 की ड्राइंग की पुस्तक कला सेतु से क्वेश्चन नंबर 2, दो समान वृत्तों की बाहरी स्पर्श रेखा खींचे, ये जो सवाल है इसकी रचना करना सिखाया जाएगा और आपकी पुस्तक में ये पेज नंबर 68 पर है। तो क्या करना है, सबसे पहले दो समान वृत्त हमें खींचने हैं, क्योंकि दो समान वृत्तों की बाहरी स्पर्श रेखा हमें खींचनी है। स्पर्श रेखा ऐसी रेखा होती है बच्चों जो वृत्त को बाहर से स्पर्श करके जाए और वृत्त की त्रिज्या से मिलाने वाला रेखाखंड स्पर्श रेखा पर लंब होता है या आपस में दोनों लंब होते हैं, स्पर्श रेखा और त्रिज्या। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, दो समान वृत्त खींचने हैं। तो आप अपनी मर्जी से इस तरह से प्रकार खोल लीजिए और यहाँ पर दो वृत्त लगा लीजिए बच्चों। आपको पेंसिल का सुरमा बारीक रखना है, मैंने थोड़ा सा ये मोटा लिया है बच्चों ताकि आपको वीडियो में अच्छे से दिखाई दे। अब थोड़ी सी दूरी पर यहाँ पर एक वृत्त और लगाना है। वृत्त लगाने के लिए आपको समान दूरी की त्रिज्या ही रखनी है, यानी कि प्रकार को समान खोले रखना है, जितना हमने इसमें लगाया था उतना ही ये लगाना है त्रिज्या खोलकर, क्योंकि समान वृत्तों की बाहरी स्पर्श रेखा हमें खींचनी है। अब जो हमें इनके केंद्र हैं बच्चों, सेंटर पॉइंट हैं, इनको आपस में मिलाना है, ए और बी। तो इस तरह से आपको पैमाने को रखना है और इनको सीधा इस तरह मिलाना है बच्चों। आप इनको आसानी से मिला सकते हैं स्केल के द्वारा। अब जो ए और बी हैं इनके ऊपर हमें लंब खींचना है। लंब का अर्थ है हमें 90 डिग्री का कोण बनाना है दोनों बिंदुओं पर। तो 90 का कोण बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, अपनी मर्जी से इस तरह से प्रकार खोलना है आपको थोड़ा सा, और ये पहले गोल चाप लगानी है एक इस तरह से, और इतना ही प्रकार खोले खोले जितना खुला हुआ है, यहाँ से एक चाप लगानी है इस तरह से। ये 60 डिग्री की चाप लगती है, फिर ये दूसरी चाप लगानी है 120 की लगती है। 90 के लिए फिर हमें एक चाप 60 से, दूसरी 120 से, ये यहाँ पर काटती हैं इसको और इसको हम मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, ये 90 डिग्री का कोण या ए बिंदु पर लंब। इस तरह से वृत्त को काटता हुआ ये लंब हमने खींचा है। यहाँ पर भी हम उसी तरीके से 90 डिग्री का कोण बनाएंगे जो कि बी बिंदु पर लंब होगा। ए बी रेखाखंड पर बी बिंदु से लंब हो जाएगा ये। उसी तरीके से 60 और 120 की चाप हमें लगानी है। अब 60 से एक चाप और 120 से दूसरी चाप लगानी है बच्चों।
और अब इसको भी मिलाकर आगे बढ़ाना है। इनको सीध में रखना है इस तरह से और दोनों को मिलाना है। अब बच्चों हम देख रहे हैं कि जो हमने ये लंब खींचे हैं, 90 डिग्री के कोण बनाए हैं, ये दोनों जो हमने पहले वृत्त लिए थे इसको यहाँ पर काट रहा है ये। जैसे इसको हम मान लेते हैं सी बिंदु, और इस वृत्त को ये लंब डी पर यहाँ पर काट रहा है। तो अब हमें इन दोनों को मिलाना है और यही हमारी अभीष्ट स्पर्श रेखा हो जाएगी। बच्चों आपको इस लाइन को डार्क खींचना है। तो ये जो CD है, CD अभीष्ट बाहरी स्पर्श रेखा हमने खींच दी है, अभीष्ट स्पर्श रेखा है। तो अगर आपको ये सवाल बच्चों अच्छे समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you बच्चों।